का मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बा। हम बात कर रहे थे भूगोल शब्दकोश की और भूगोल शब्दकोश में अब आगे बढ़ते हैं। इससे पहले हमने तीन वीडियो जो है ज्योग्राफिकल डिक्शनरी के अपलोड कर दिए हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। कोशिश रहेगी कि डिक्शनरी से यानी भौगोलिक शब्दकोश से एक भी शब्द को शब्द का अर्थ नहीं चूके, ये कोशिश रहेगी। ये कंटेंट आरपी चतुर्वेदी की पुस्तक भौगोलिक शब्दकोश से लिया जा रहा है। तो निवेदन आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अगर आप कोई सजेशन सजेशन देना चाहते हैं तो आमंत्रित हैं कमेंट बॉक्स में। चलिए शुरू करते हैं आर्कोस। सबसे पहले देखते हैं आर्कोस क्या है। ठीक है, आर्कोस ऐसा बालू पत्थर जिसमें 25 प्रतिशत से अधिक मात्रा में फेल्सपार पाया जाता है अथवा कोई भी बालू का पत्थर जो फेल्सपार में समृद्ध हो आर्कोस कहलाता है। ठीक है, फिर बात करें आर्टिजियन द्रोणी बेसिन। आर्टिजियन द्रोणी बेसिन को देखें, एक ऐसी वृहत अभिनत संरचना जिससे आर्टिजन कूप का जल बाहर धरातल तक आ जाता है, आर्टिजन द्रोणी बेसिन कहलाती है। इस प्रकार द्रोणी में ऊपर और नीचे दो अभेद सेल स्तरों के बीच सरंध्र सेल अथवा जल भरा स्थित होती है। बेसिन के किनारे पर खुली सरंध्र सेलों पर गिरने वाला वर्षा का जल भूमि में रिसाव द्वारा आर्टिजियन बेसिन के अक्ष की ओर स्थानांतरित होता है। इस प्रकार की अभिनत संरचना को आर्टिजियन बेसिन द्रोणी कहा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। पाताल तोड़ कुआं या फिर उन्सुत कूप, आर्टिजियन कूप देखते हैं। पृथ्वी के भीतर गहराई में दो अप्रवेशी सेल स्तर के बीच सरंध्र सेल अथवा जल भरा का जल भारी द्रव स्थितिक जल तुलन दाब में रहता है और जब ऊपरी अपारगम्य स्तर से होकर कुएं खेदे जाते हैं तो जल भरा सेलों से भूमिगत जल स्वतः धरातल पर आ जाता है। इस प्रकार के कुओं को पाताल तोड़ कुएं आर्टिजियन कूप कहा जाता है। इस प्रकार का प्रथम कुआं फ्रांस के आर्टोस, कहाँ पर? आर्टोस फ्रांस में क्षेत्र में खोदे जाने के कारण ऐसे कुएं को जो है आर्टिजियन कूप कहा जाता है। इस प्रकार के कुओं की संख्या ऑस्ट्रेलिया में अधिक है। ऐसा कुआं जिससे भूमिगत जल उच्च दाब के कारण अपने आप बाहर निकलता है। इस प्रकार के कूप ऑस्ट्रेलिया में अधिक संख्या में पाए जाते हैं। आर्टिकुलेटा प्रसिद्ध वैज्ञानिक क्यूमियर द्वारा प्रस्थापित जीवाणुओं की वंशावली जिसमें कीड़े मकोड़े आदि को शामिल किया जाता है। आर्टिओडेक्टाइल समखुरी, खुर वाले स्तनधारी जीवों को समखुरी कहा जाता है। इस वर्ग में सुअर आता है।
भस्म शंकु या फिर सिंडर शंकु को देखें। भस्म शंकु या फिर सिंडर शंकु, ज्वालामुखी मुख के चारों ओर ज्वालामुखी राख के जमा हो जाने से एक शंकु आकार की ऊंचाई बन जाती है, उसे भस्म शंकु या फिर सिंडर शंकु कहते हैं। आत्मसातकरण, आत्मसातकरण देखें क्या है। इस प्रक्रिया द्वारा समुदाय के अंदर धनाढ्यता, आर्थिक स्थिति, प्रजाति अथवा धर्म के आधार पर पहचान वाले लोगों को मिश्रित करना जिससे वे एक समान हो जाए। इस प्रकार एक संस्कृति द्वारा अपने से भिन्न दूसरी संस्कृति को अपने में घुला मिला लेने की प्रक्रिया को आत्मसातकरण कहते हैं। इस प्रकार से दूसरी संस्कृति के पृथक अस्तित्व का लोप हो जाता है। आत्मसातकरण में दूसरी संस्कृति के इतिहास और स्मृति स्मृतियों को इस प्रकार अपना लिया जाता है वैसे वे उन्हीं की हो। दुर्बलता मंडल, स्थल मंडल के नीचे और मेंटल के ऊपर की 700 किलोमीटर मोटी गर्म लचीली परत को दुर्बलता मंडल कहते हैं। असमित घाटी को देखें। असमित घाटी ऐसी घाटी जिसका एक ढाल दूसरी ढाल की अपेक्षा तीव्र ढाल होता है, असमित घाटी कहलाती है। एटलस या फिर मानचित्रावली क्या है देखें। पुस्तक का <clears throat> पुस्तकाकार में जो है मानचित्रों का संग्रहण मानचित्रावली या फिर एटलस कहलाते हैं। इस प्रकार की मानचित्रावली एटलस में छोटे मापक पर बने मानचित्र होते हैं। एटलस सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ सन पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में मर्केटर चार्टों के संग्रह में वायुमंडल को देखते हैं। वायुमंडल, वायुमंडल पृथ्वी के चारों ओर गैसों के सम्मिश्रण की एक मोटी परत जो चारों ओर से घेरे हुए हैं वायुमंडल कहलाता है। इसकी मोटाई कई सौ किलोमीटर मानी जाती है। वायुमंडल की गैसों में निन्यानवे प्रतिशत भाग केवल नाइट केवल किस किस का है? नाइट्रोजन 78 परसेंट है, निन्यानवे परसेंट में ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत है और शेष एक प्रतिशत में अन्य गैसें आती है। आर्गन आती है, कार्बन डाइऑक्साइड आती है, ठीक है, नियोन आती है, हाइड्रोजन आती है, हीलियम आती है और, और ओजोन आती है, ठीक है। अब बात करें वायुमंडलीय स्तर की बात करें, वायुमंडलीय स्तर को देखें ना, ये बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, है ना। एटमॉस्फेयर लेयर को देखें, भौतिक और रासायनिक संरचना के आधार पर वायुमंडल की परतों में विभाजित किया जाता है। भौतिक संरचना के आधार पर वायुमंडल की पांच परतों की पहचान की गई है। पांच परतें कौन कौन सी, उसको देखते हैं। पहले सबसे पहले परिवर्तन या फिर क्षोभ मंडल, जिसे ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। परिवर्तन, क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फीयर, ये वायुमंडल की सबसे निचली परत है जो विषुवत रेखा पर समुद्र तल से 18 किलोमीटर और ध्रुव पर ये ऊंचाई 8 किलोमीटर तक पाई जाती है। इस परत में वायु के तापक्रम में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर 165 मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड की दर से कम होती जाती है।
इस परत में जो है जलवाष्प की मात्रा 0.1 से 1 प्रतिशत तक पाई जाती है। जलवाष्प की मात्रा 12 किलोमीटर तक पाई जाती है। इसी परत में मौसम के अधिकांश तत्व बनते हैं। परिवर्तन क्षोभ मंडल की ऊपरी परत पर मध्य स्तर अथवा क्षोभ सीमा कहलाती है, जो परिवर्तन मंडल और समताप मंडल के मध्य 1.5 किलोमीटर की एक परत है। क्षोभ सीमा में वायुमंडल की दशा शांत रहती है। समताप मंडल, समताप मंडल जिसे परिवर्तन क्षोभ मंडल से ऊपर 12 से 30 किलोमीटर चौड़ी परत समताप मंडल कहलाती है। इस परत में जो है तापक्रम समान रहते हैं। ये परत जल वाष्प, मेद, मेघ अगवा, मेद और धूल रहित है, मेघ और धूल रहित हैं। समताप मंडल के ऊपरी भाग में एक समताप मंडल में में से 3 से 35 किलोमीटर के बीच ओजोन गैस की एक परत पाई जाती है।
गुरु
ओजोन गैस का वायुमंडल में अत्यधिक महत्व है,
थोड़ी तेज तो स्पीड कम रख।
क्योंकि इस आवरण के कारण सूर्य की पराबैंगनी किरणें पृथ्वी की सतह पर नहीं पहुंच पाती हैं, अतः ये पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है।
आवाज़ तेज स्पीड कम।
अब देखिए मध्य मंडल, अगला अगला कौन सा मंडल है? मध्य मंडल। मेसोस्फीयर समताप मंडल से ऊपर 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई का भाग, जिसमें तापक्रम में ऊंचाई के साथ साथ ह्रास होता है। इसकी ऊपरी सीमा अर्थात बात करें तो 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापक्रम 80 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। इस न्यूनतम न्यूनतम ताप के सीमा क्षेत्र को मध्य सीमा या फिर मेसोपास कहा जाता है। चलिए बात करते हैं तापमंडल की। तापमंडल थर्मोस्फीयर की बात करें, मध्य सीमा अथवा मेसोपास से ऊपर की परत ताप मंडल कहलाती है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ ताप बढ़ता जाता है। इस मंडल की निचली परत जो है आयन मंडल कहलाती है। कौन सा मंडल कहलाती है? निचली परत इसकी आयन मंडल कहलाती है। इस परत में विद्युत प्रभावित कण जिन्हें अत्ययन कहा जाता है पाए जाने के कारण इस मंडल को आयन मंडल कहा जाता है। ये कण रेडियो तरंगों को पृथ्वी तल पर परावर्तित करते हैं। इस परत में वायु दाब कम रहता है। आयतन मंडल की बात करें, आयतन मंडल एक्सोस्फीयर वायुमंडल का यह सबसे ऊपरी भाग आयतन मंडल कहलाता है। रासायनिक संगठन के आधार पर वायुमंडल को दो परतों में विभाजित किया जा सकता है। दो परतों को विभाजित आयन मंडल आयतन मंडल के आधार पर इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं अपन वायुमंडल का। देखिए रासायनिक संगठन के आधार पर, रासायनिक संगठन के आधार पर सबसे पहले सममंडल, दूसरा विषम मंडल। सममंडल में इस मंडल की ऊंचाई 90 किलोमीटर तक मानी जाती है। सममंडल कितने किलोमीटर तक है? 90 किलोमीटर तक मानते हैं ना, 90 किलोमीटर। इसमें न, इस मंडल में नाइट्रोजन आएगी 78.084% की अधिकता पाई जाती है। इसमें तीन उपमंडल परिवर्तन भी शामिल हैं। कौन कौन से? परिवर्तन मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल सम्मिलित किए जाते हैं। विषम मंडल की बात करें तो इस मंडल की ऊंचाई 90 किलोमीटर से ऊपर मानी जाती है।
एटोल वलयाकार बड़ा महत्वपूर्ण है ये, एटोल वलयाकार प्रवाल भित्ति या प्रवाल द्वीप वलय कहा जाता है। इसमें से कोई शब्द दे सकता है, इसमें से अटोल ज़्यादा देता है ना, अटोल। एक वलयाकार प्रवाल प्रवाल भित्ति अथवा द्वीप जिसमें मध्य में लेगून जिसमें मलबा एकत्रित हो सके स्थिति हो, वलयाकार पर, प्रवाल भित्ति अथवा एटोल अथवा प्रवाल द्वीप कहलाता है। एटोल का विकास सागरीय चबूतरों जो या अपर्दित पठारी चबूतरे होते हैं, आप अपर्दित जो पठारी चबूतरे होते हैं जो सागर तल से नीचे होते हैं अथवा सागर तल के ऊपर उठ जाने से इन चबूतरों पर शैवाल अथवा अन्य जीवों का विकास हो जाता है। ये शैवाल और जीव इन चबूतरों से ऊपर की ओर क्या होते होने लगते हैं, विकसित होने लगते हैं। प्रवाल भित्ति की बाहरी दीवार पर प्रवाल या शैवाल अधिक सक्रिय रहते हैं, जिससे कि इन इन, इन न केवल ऊपर की ओर वरन बाहर की ओर विकास अधिक होता है। मालदीव एटोल अच्छा उदाहरण है, मालदीव याद रखना। इस प्रकार के अनेक द्वीप दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित हैं। एटोलन क्या, एटोलन देखें, किसी बड़े एटोल या वलयाकार प्रवाल भित्ति के पार्श्व में स्थित एटोल को एटोलन कहा जाता है। बात करें संघर्षण की, किसकी संघर्षण की बात करें, संघर्षण कौन सा घर्षण है, संघर्षण। जिस प्रक्रिया के द्वारा नदी, हिमानी, हवा और लहरों के भार कणों का एक दूसरे से टकरा टकराते रहने से छोटा आकार हो जाता है, उसे संघर्षण क्रिया कहते हैं। अगला देखिए ओग, कौन सा ओग, दक्षिणी फ्रांस से बिस्की की खाड़ी की ओर चलने वाली उष्ण और शुष्क हवाएं ओग कहलाती है। दक्षिणी ध्रुव ज्योति देखें, दक्षिणी ध्रुव ज्योति आयन मंडल में विद्युत चुंबकीय घटना का एक प्रकाशमय प्रभाव जो दक्षिणी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों में लाल, हरे और सफेद चापों के रूप में दिखाई देता है। ये भूपृष्ठ से लगभग 100 किलोमीटर पर स्थित होता है। इस प्रकाश को दक्षिणी ध्रुव ज्योति कहा जाता है। उत्तरी ध्रुव ज्योति को देखें, उत्तरी ध्रुव ज्योति आयन मंडल में विद्युत चुंबकीय घटना का एक प्रकाशमय प्रभाव जो उत्तरी अक्षांशों में लाल, हरे तथा सफेद चापों के रूप में दिखाई देता है। ये रात्रि में प्रकाश किरणों तथा चादरों के समान भूपृष्ठ से 100 किलोमीटर तक स्थित होता है। इस प्रकाश को उत्तरी ध्रुव ज्योति के नाम से जाना जाता है। उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी अमेरिका और यूरोप के उत्तरी भाग में ये प्रकाश दिखाई देता है। अगला देखें आस्ट्रल, कौन सा आस्ट्रल है, कौन सा ट्रल, आस्ट्रल देखें। दक्षिणी, दक्षिण दिशा का होना या फिर दक्षिण, दक्षिणी होना आस्ट्रल कहलाता है। आ भी सकता है दक्षिण दिशा का होना या फिर दक्षिणी होना आस्ट्रल कहा जाता है। तत्र जनित को देखें, तत्र जनित क्या है, तत्र जनित, तत्र जनित का शाब्दिक अर्थ है उसी स्थान पर निर्माण होना। खनिज कणों के क्रिस्टलीकरण क्रिया द्वारा सेलों का निर्माण उसी स्थान पर हुआ जो आज जहाँ है, जहाँ आज वे हैं, ऐसी स्थिति में उन्हें तत्र जनित कहा जाता है। स्वपोषी जीव देखें, स्वपोषी जीव क्या है, पारिस्थितिक तंत्र के वे जीव जो स्वयं अपना भोजन उत्पन्न करते हैं, जैसा कि पादप समूह जो प्रकाश ऊर्जा का उपयोग कर ऊर्जादायक भोज्य पदार्थ उत्पन्न करते हैं, ऐसे जीव स्वपोषी जीव अथवा फिर उत्पादक कहलाते हैं।
छोटी कपाल क्षमता और अभिलंब मुद्रा वाले मानव बात करें तो आस्ट्रोलोपिथेसन्स क्या है? देखिए, छोटी कपाल क्षमता और अभिलंब मुद्रा वाले मानव जो उत्तर अतिनूतन और पूर्व अभिनूतन महाकल्प में पाए जाते थे, उनकी नर जाति विज्ञानों ने आस्ट्रोपिथेसन्स नाम दिया। एवालांस अथवा अवगाव हिमगाव देखें, एवालांस अवगाव या फिर हिमगाव। ढीले हिम मिट्टी और ढेर के अकस्मात और तेजी से पर्वतों से फिसलकर नीचे आ जाना और बहुधा ये ढेर जैसे ढाल पर नीचे आता है, इसमें वृद्धि होती है, इसे एवलांस या फिर अवगाव कहते हैं। हिम के ढेर से बने एवलांस को हिमगाव कहा जाता है। एवेन की बात करें, एवेन ऊपर की ओर एक सीधा विवर जो कंदरा को धरातल से तथा अन्य किसी कंदरा अथवा गल, गलियारे से मिलाता है, एवेन कहलाता है। औसत की बात करें, औसत एवरेज, योगात्मक या गणितीय माध्य अर्थमेटिक मीन। अब देखते हैं भू अपादरण, भू अपादरण को देखें। बाढ़ मैदान में जो है अभिवृद्धि के परिणाम स्वरूप नदी कम ऊपर उठे बाढ़ मैदान पर नए मार्ग पर मुड़ती है, जिससे स्थापित विसर्पण पेटियां छूट जाती है और नई पेटियां बनने लगती है। इस अवस्था को भू अपादकरण कहते हैं। स्वयं सिद्ध या फिर स्वयं तथ्य एक स्थापित सिद्धांत अथवा स्वतः सुस्पष्ट सत्य होता है। अक्ष की बात करें, अक्ष एक्सिस क्या है? पृथ्वी ग्रह के मध्य से होकर गुजरने वाली कल्पित रेखा जो दोनों उत्तरी और दक्षिण ध्रुव को मिलाती है, अक्ष कहलाती। एक ग्रह के मध्य से पृथ्वी के मध्य से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है जो उत्तर और दक्षिण ध्रुव को मिलाती, अक्ष कहलाता है। भौगोलिक वलन संरचना जैसे अपनति अथवा अभिनति के केंद्र से गुजरने वाली कल्पित रेखा को अक्ष कहा जाता है। अभी अपनति में ये उच्चस्थ भाग से गुजरती है जहाँ से स्तर में दोनों ओर ढाल प्रारंभ होता है। अभिनति में ये द्रोणिका से होकर गुजरती है जहाँ से दोनों ओर उठाव प्रारंभ होता है। दिवगंश की बात करें, दिगंश, दिगंश, दिगंश वास्तविक उत्तर वास्तविक दिगंश से दक्षिणावर्त दिशा में नापा जाने वाला क्षैतिज या समस्तरीय कोण दिगंश या फिर एजीमुथ कहलाता है। अगला देखिए दिगंश समक्षेत्र क्षेत्र प्रक्षेप, प्रक्षेप आ गया प्रोजेक्शन। ये प्रक्षेप अन्य दिगंश प्रक्षेपों से भिन्न है। इसमें प्रक्षेप के केंद्र से दूरी बढ़ने के साथ साथ अक्षांश रेखाओं के बीच का अंतर कम होता जाता है। इस कारण इस प्रक्षेप में सम क्षेत्रफल का गुण आ जाता है। दिगंश, दिगंश कम समदूरी प्रक्षेप, ये मानचित्र प्रक्षेप दिगंश खम प्रक्षेप के समान ही एक मानचित्र प्रक्षेप है जिसमें प्रक्षेप के केंद्र से प्रसारित होने वाली रेखाओं का दिक्मान शुद्ध होता है। इसकी एक अन्य विशेषता और है कि केंद्र से प्रसारित रेखाओं के सहारे दूरी भी मापक के अनुसार सही रहती है। ये न तो समक्षेत्रफल प्रक्षेप है और न ही रूप प्रक्षेप है। दिगंश की बात, दिगंश खंभ या प्रक्षेप की बात करें, एक मानचित्र प्रक्षेप जिसकी रचना ग्लोब की सतह पर समतल कागज के रखे जाने से ग्लोब का वो भाग जो समतल कागज के द्वारा ढका गया होता है वो इस समतल पर प्रक्षिप्त होता है। इसके परिणाम स्वरूप समस्त बिंदु दिक्सूचक यंत्र कंपास के अनुसार सही दिक्मान होते हैं। स्पर्शी सदैव दूरों पर न रखा जाकर ग्लोब की सतह पर कहीं भी रखा जा सकता है। स्पर्शी जहां भी ग्लोब की सतह को स्पर्श करता है वो प्रक्षेप का केंद्र होता है। प्रागजैविक की बात करें, प्रागजैविक क्या है? सबसे प्राचीन अवशेषहीन सेल को प्रागजैविक कहा जाता है। असुस्तरीय मृदा, असुस्तरीय मृदा एजोनल सॉइल को देखें, जिस मृदा में उसकी युवावस्था के कारण सुस्पष्ट चिन्हित संस्तर अवस्थाएं विकसित नहीं हो पाती है अथवा जिनमें सीमित मृदा जनित विकास हुआ हो, असुस्तरीय मृदा कहलाती है। हिमोढ़ पर निर्मित अर्ध कचरी मृदा, मरुस्थलीय बालू रेत और कंकरों पर निर्मित रेगोसोल आदि असुस्तरीय मृदाओं के उदाहरण हैं। अगला देखें अजोर्स प्रति चक्रवात। अजोर्स प्रति चक्रवात क्या है? अजोर्स प्रति चक्रवात, अजोर्स नाम याद रखना, प्रति चक्रवात तो आपने देखा ही है। अंध महासागर में अजोर्स द्वीपों के निकट, अंत कहाँ पर? अंध महासागर में अजोर्स द्वीपों के निकट केंद्रित अर्धस्थायी प्रतिचक्रवात को अजोर्स प्रतिचक्रवात कहते हैं। ये उत्तरी गोलार्ध के उपोष्ण उच्च दाब तंत्र का ही भाग होता है। इसकी औसत अक्षांशीय स्थिति ऊपर नीचे होती रहती है। शीत ऋतु में कुछ दक्षिण और ग्रीष्म ऋतु में कुछ उत्तर की ओर खसक जाता है। एजेटेक मानचित्र देखें, एजेटेक मानचित्र इस प्रकार के मानचित्र अत्यधिक अलंकृत प्रकार के होते हैं जिनमें ऐतिहासिक घटनाओं का चित्रण अधिक रहता है। अब देखते हैं ए अल्फाबेट से शुरू होने वाले पूरे हो गए, अब बी अल्फाबेट से शुरू करते हैं। पवन वामावर्तन की बात करें, पवन वामावर्तन, यदि पवन की दिशा समय अनुसार वामावर्त परिवर्तित होती है तो पवन वामावर्त कहलाती है। पश्च तट देखें, पश्च तट समुद्री तट क्षेत्र का वो भाग जो सामान्य उच्च दीर्घ ज्वार के स्तर से ऊपर होता है पश्च तट कहलाता है। केवल जब अपवाद स्वरूप बहुत ऊंचा दीर्घ ज्वार आता है अतः प्रचंड तूफान आता है तभी यह क्षेत्र समुद्री लहरों से प्रभावित होता है। समुद्र तट पुलिन के पीछे खड़ी चट्टान और बालू रेत के टीले भी प्राय पश्च तट में सम्मिलित किए जाते हैं। पश्च ढाल की बात करें, बेक स्लोप, पश्च ढाल केवल ऊपर उठी हुई भ्रंश कगार द्वारा सीमित किया गया नतखंड और इस कगार की शीर्ष रेखा से झुका हुआ पश्च ढाल नीचे की ओर आता है तो पश्च ढाल कहलाता है। पश्च अनूप की बात करें, बेक स्वाम्प कछार मैदान पर कच्छ अथवा दलदली निम्न क्षेत्र जहां तट के ऊपर से जाने वाला बाढ़ का जल नदी तटबंध और नदी घाटी पार्श्व अथवा अन्य अपेक्षाकृत ऊंचे उठे कांप अवसाद के बीच तालाब के रूप में एकत्रित हो जाता है, पश्च अनूप कहलाता है।
पश्च अनूप निक्षेप की बात करें, प्राकृतिक तटबंधों के पीछे बाढ़ बेसिन में जमा अवसाद जिसमें गाद और मृत्तिका के व्यापक जमाव पाए जाते हैं, पश्च अनूप निक्षेप कहलाता है। पश्च भीति की बात करें, सर्कद्रोणी अथवा भूस्खलन का भृगुमय शीर्ष पश्च भीति कहलाता है। पश्च भीति की बात है ना। पश्च धावन, पीछे हटती तरंग की गति अथवा पीछे की ओर लौटती धारा को पश्च धावन कहा जाता है। पश्च रदन की बात करें, पश्च रदन किसी बिग वेस्टिंग है ना, किसी हिमानी अग्र के अपगमन अथवा हिमानी के अपसरण के परिणाम स्वरूप पश्च रदन और अधोरदन दोनों होते हैं। पश्च जल की बात करें, जल को उसके मार्ग में बांध बनाकर अवरुद्ध किया जाना और बांध के पीछे से पीछे के एकत्रित जल को पश्च जल कहते हैं। अगला देखें बेकवुड्स अरण्य, बेकवुड्स या फिर अरण्य। संयुक्त राज्य अमेरिका में सर्वप्रथम इस शब्द का प्रयोग अंशतः साफ की गई भूमि पर दूर दूर तक बसे क्षेत्र, साधारणतया पोइनियर अधिवास के क्षेत्र के लिए किया गया था, किंतु वर्तमान में नगरीय क्षेत्र से दूर छितरे बसे क्षेत्र के लिए शब्द का प्रयोग किया जाता है। उन्वात भूमि, कौन सी भूमि? उन्वात भूमि को देखें, खड़े किनारों की भूल भुलैया से बनी भू आकृति जिन्हें पार करना कठिन तथा कृषि के लिए बहुत अधिक तीव्र ढाल वाले भाग होते हैं। इन क्षेत्रों के अधिस्तर में प्राय मृत्तिका और शैल के स्तर पाए जाते हैं जो धरातलीय नदियों और नालों द्वारा अत्यधिक विदरित होती है। उत्खात भूमि की शैल अभेद्यता, विरल वनस्पति आवरण, अल्पकालीन किंतु भारी वर्षा से तीव्र एवं जल बहाव के संयुक्त कारणों से विकास होता है। बागियो, बागियो देखें, एक स्थानीय नाम जिसके द्वारा फिलीपीन द्वीपों में उष्णकटिबंधीय चक्रवात अनुभव किए जाते हैं, बागियों के नाम से जाने जाते हैं। पश्चिमी प्रशांत महासागर के अनेक चक्रवात और टाइफून, प्रसिद्ध प्रशांत में टाइफून फिलीपीन द्वीपों के ऊपर से गुजरते हैं। इसके अतिरिक्त चक्रवात का एक वर्ग जुलाई से नवंबर तक इन द्वीपों के ऊपर होकर गुजरता है। बहादा या फिर बजाडा जिसे कहा जाता है, देखें बहादा बजाडा दोनों नाम। स्पेनी भाषा के इस शब्द का अर्थ होता है अवरोही ढाल। कौन सा है? अवरोही ढाल। कभी कभी निम्नीकरण तलोचन के कारण सीमित ढाल को भी बहादा कहा जाता है। वायु या फिर फ्लम वर्षा देखें, मध्य जुलाई के बीच उत्तर पूर्व की दिशा में चलने वाले चक्रवातों के प्रभाव में रहता है। चक्रवात स्थिर रहते हैं जिससे सारे प्रदेश में घने बादल छाए रहते हैं, तापक्रम ऊंचे रहते हैं और पर्याप्त वर्षा होती है। इस वर्षा को जापान में बाई you वर्षा अथवा प्लम वर्षा के नाम से पुकारा जाता है। बजाडा बाबी बात की शुष्क और अर्धशुष्क प्रदेशों में पर्वत श्रेणी के अंत स्थलीय बेसिन की ओर धीमा और ढालू धरातल बाजदा कहलाता है। इस शब्द का दोनों पर्वत के अग्रभाग के तल पर सेल कर्तित और पेडिमेंट पर पाए जाने वाले सम्मिलित कांप पंख और पेडिमेंट के नीचे सपाट बेसिन अथवा प्लाया तक धीमा ढालू नतोत्तर धरातल के अर्थों में प्रयोग किया जाता है। दोनों ही अवस्थाओं में पदार्थ पर्वतों से बहकर आने वाली जलधाराओं द्वारा लाया जाता है। भुगतान का संतुलन, बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात करें, एक देश और विश्व के दूसरे देशों के बीच किए जाने वाले सभी प्रकार के भुगतान उसकी प्राप्त उसकी प्राप्ति भुगतान संतुलन कहलाता है। इस भुगतान में पण्य पदार्थ, वस्तुओं के मूल्य और सेवाएं सम्मिलित रहते हैं। व्यापार संतुलन की बात करें, बैलेंस ऑफ ट्रेड, किसी देश के आयात निर्यात के मूल्यों के मध्य संबंध को व्यापार संतुलन कहते हैं। जब निर्यात की मात्रा आयात की अपेक्षा अधिक रहती है, यानी कि निर्यात ज़्यादा रहता है, तब व्यापार तो व्यापार को अनुकूल कहा जाता है, और जब आयात की मात्रा ज़्यादा रह जाती है तो इसे प्रतिकूल व्यापार कहा जाता है। ज़्यादातर हमारा जो है हमारा जो व्यापार है वो प्रतिकूल ही रहता है, यानी आयात ज़्यादा रहता है। बेलमा अवतल भृगु, ये एक स्पेनी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है अवत अर्थ होता है अवतल भृगु होता है। ऐसा ऐसी अवतल भृगु जो लटकी हुई सेल के नीचे एक आड़ बनाती है। बाल्टिक शील्ड की बात करें, बाल्टिक शील्ड फिनलैंड और पूर्वी स्कैंडिनेवियन देशों का आर्कियन प्लेटफॉर्म बाल्टिक शील्ड कहलाता है। ये प्लेटफॉर्म प्राचीन कठोर शैलों से निर्मित होते हैं। बानाडा, बानाडा देखें, अर्जेंटीना के सरंध्र लोएस पंपा घास के मैदान, अर्जेंटीना के सरंध्र जो लोएस पंपा घास के मैदान, मैदानी प्रदेश में पाए जाने वाले कच्छ दलदल बनादा कहलाते हैं। पट्टिका ग्राफ, पट्टिका ग्राफ, इस प्रकार के आरेख को मिश्रित रेखा ग्राफ भी कहा जाता है। इस प्रकार के आरेख में पट्टिकाओं द्वारा उपविभागों के संचय मूल्यों के अनुसार वक्र प्रदर्शित किए जाते हैं। इन वक्रों के बीच के क्षेत्र को भिन्न भिन्न छायाओं से भर देते हैं। इस प्रकार प्रत्येक उपविभाग के लिए अलग अलग पट्टिकाएं बन जाती हैं। किनारा क्या है? किनारा को देखते हैं। किनारा बैंक, नदी का ढलवा सीमांत भूमि क्षेत्र, नदी की परिवेशी भूमि, नदी तट अथवा किनारा कहलाता है। बात करें ध्वज मेघ, पर्वत की पृथक चोटी से नीचे की ओर फैला हुआ झंडे के समान दिखाई देने वाला मेघ ध्वज मेघ कहलाता है। इसका उत्कृष्ट उदाहरण है मैटरहॉर्न पर दिखाई देता है। बार, वायुमंडलीय दाब के लिए स्वीकृत इकाई बार कहलाती है। ये 29.53 इंच बार के बराबर होती है। नदी के सहारे सहारे अनेक रेत और कंकड़ के टीलों के रूप में जमाव पाए जाते हैं, जिन्हें बार या चैनल बार के नाम से जाना जाता है। भीति रोधिका की बात करें या भीति या रोधिका, प्राय बैरियर बार है ना, प्राय कम गहरे सागरों के तट रोधिका सर्वदा जल से ऊपर रहती है। संयुक्त राज्य अमेरिका के कैरोलिना राज्य के तट पर इस प्रकार की भित्ति या रोधिका पाई जाती है। भित्ति रोधिका प्राय तीन प्रकार की होती हैं, देखिए कौन कौन सी। खंडन बिंदु रोधिका, ब्रेक पॉइंट बार, निम्न तबे पर पाई जाने वाली रोधिका जो तीव्र ढाल वाले तरंगों के तट की ओर जाने से जमाव से बनती है। जर्मन बाल्टिक तट पर इस प्रकार की रोधिका पाई जाती है। खाड़ी रोधिका, इस प्रकार की रोधिका का शीर्ष तट के समानांतर होता है, किंतु मुहाने तथा संकड़ी खाड़ी कटान के पार भी रोधिका का निर्माण हो सकता है। अपतट रोधिका, कुछ रोधिका खाड़ी के मार्ग को अवरुद्ध कर देती है और स्थल की ओर अनूप का निर्माण होता है। इस प्रकार की रोधिका को अपतट रोधिका कहते हैं। बारबेट ड्रेनेज, विमुखी अपवाह, कंटकी अपवाह। अपवाह का एक ऐसा स्वरूप जिसमें नदी अपहरण, हिमानी अवरोध अथवा स्थानीय विवर्तनिक हलचल के कारण मार्ग में आई रुकावट के कारण नदी एकाएक पीछे की ओर मुड़ जाती है और लगभग उल्टी दिशा में बहने लगती है। इस प्रकार की अपवाह प्रणाली को विमुख अथवा कंटकी अपवाह कहा जाता है। बरखान या चापाकार रेत का टिब्बा, बरखान या फिर चापाकार रेत का टिब्बा देख लेते हैं क्या है। बरखान मूलतः तुर्की भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है नौ चंद्राकार रेत का टीला। सामान्य रूप से निरंतर एक ही दिशा में चलने वाली वायु के अनुप्रस्थ दिशा में अर्थात समकोण पर इस प्रकार के टीले बनते हैं। बरखान छोटे रेत के ढेर से प्रारंभ होते हैं जो वायु के चलने की दिशा यानी पवनोन्मुखी में किसी झाड़ी अथवा अवरोध से बनना आरंभ होता है और धीरे धीरे उस पर रेत एकत्रित होती जाती है। बरखान का पवन विमुखी ढाल तीव्र और अवतल होता है जबकि पवनोन्मुखी ढाल उत्तल होता है। तो ये बात थी ज्योग्राफिकल डिक्शनरी की, जिसे हम लेकर आगे बढ़ रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।